कोरोना के इस काल में सरकार ने अब एग्जाम करवाने का मन बना लिया है। पहले जेई नीट और अब final year exams. तो नमस्कार दोस्तों, मैं Mohit Bodhija, मेरे चैनल लर्न विद एनआईटीएंस में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट में final year exam को लेकर हियरिंग थी, तो उस हियरिंग का रिजल्ट आ चुका है। हियरिंग का रिजल्ट स्टूडेंट्स के फेवर में ना आकर स्टूडेंट्स के विपक्ष में आया है। स्टूडेंट ये चाहते थे कि इस कोरोना काल में इस एग्जाम को थोड़ा और पोस्टपोन किया जाए। सरकार ने अब एग्जाम करवाने का मन बना लिया है। तो हम देखते हैं कि सरकार का क्या वर्डिक्ट था। Supreme Court verdict on UGC guideline, final year university exam to be held by September 30। तो जैसा कि आप सबने देख ही लिया होगा कि सरकार अब चाहती है कि एग्जाम हो। सरकार का यह मानना है कि इस कोरोना काल में अगर हमारे अभिभावक घर से बाहर जा सकते हैं, अपने अपने काम पर जा सकते हैं, तो स्टूडेंट्स भी बाहर जाने के लिए तैयार हैं, स्टूडेंट्स भी अब एग्जाम देने के लिए तैयार हैं। तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स से यह कहना चाहूंगा कि आप अपना समय रैली करने में, पिटिशन साइन करने में या कोई आंदोलन करने में ना खराब करें, क्योंकि सरकार ने एग्जाम करवाने का मन बना लिया है। मैं आप सभी स्टूडेंट से यह अनुरोध करना चाहता हूं कि अब आप अपना ध्यान सिर्फ पढ़ाई में लगाएं, क्योंकि आपका जो समय है वो काफी ज्यादा कीमती है। ऑलरेडी एग्जाम 3 से 4 महीने डिले हो चुका है। सरकार अब नहीं चाहती कि एग्जाम और ज्यादा डिले हो, क्योंकि सरकार स्टूडेंट्स के करियर के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस्ड है। सरकार ये नहीं चाहती कि स्टूडेंट्स का ईयर खराब हो, इसलिए उन्होंने ये एग्जाम कराने का डिसीजन ले लिया है। तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स से यही कहना चाहूंगा कि आप मन लगाकर पढ़ाई करें और अब जो फालतू आंदोलन चल रहे हैं, ट्विटर पे रीट्वीट करना या रैलियां निकालना, इन सबसे कुछ नहीं होने वाला। सरकार ने अपना मन बना लिया है। तो आप सभी स्टूडेंट्स से मैं ये कहना चाहूंगा कि आप पूरे प्रिकॉशंस के साथ एग्जाम देने जाएं। ऑल द बेस्ट. और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.